हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। टेस्ट इन्वेस्टर हम लोग जिस Company के ऊपर चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में Shyam Century Ferrous लिमिटेड है। क्वार्टर थ्री के नतीजे आ गए हैं, तो कैसे आए हैं नतीजे उसी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और फिर इसके चार्ट पे भी बात करेंगे। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग sharemarket से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं, जैसे डिविडेंड अनाउंसमेंट हो गया, क्वार्टरली EARNING RESULTS हो गया, अलग-अलग कंपनियों का, तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपकी कोई पर्सनल रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट है किसी शेयर पे वीडियो के लिए या किसी पर्टिकुलरली आपको किसी शेयर के बारे में जानना है तो आप हमारी वीआईपी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं और यूट्यूब पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के साथ ही आप क्वेश्चंस और अपने डाउट्स जो भी मार्केट sharemarket से रिलेटेड हैं वो पूछ सकते हैं। और दोस्तों, जिन लोगों को इस Company में लगता है कि आगे अभी ग्रोथ मिल सकती है वो भी चीज़ें यहाँ पे पता लग जाएगी। तो वीडियो लाइक करिए ताकि ये आप लोगों को और लोगों को ये Company रिकमेंड हो पाए। तो अभी जो है दोस्तों ये सत्रह रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड trade कर रही है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो 0.95 है, 3.844 बिलियन की मार्केट कैपिटल है। इसकी मार्केट कैपिटल दोस्तों 400 करोड़ के अराउंड की ही है, तो मतलब 1000 करोड़ से कम की है। प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करें तो 17.9 चल रहा है। अभी हम लोग इसके डायरेक्ट फाइनेंशियल कंडीशन को समझते हैं, कैसे आए हैं नतीजे। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो मार्केट कैपिटल जो है वो 391 करोड़ की है, वही 400 करोड़ के अराउंड की। तो ये 1000 से कम है, तो ये कुछ इस पे लिमिट रहती है कि ये इतने टाइम में बस इतनी ही रैली दिखा सकता है, तो वो चीज़ें आ जाती हैं। पिछले 12 महीने की परफॉर्मेंस पे बात करें दोस्तों तो बहुत बेहतरीन रही है Company की प्रॉफिट ग्रोथ, सेल ग्रोथ। और दोस्तों आप लोगों को याद होगा मैं यही वो इस, इस शेयर को भी मैंने रिकमेंड किया था एक साल पहले जब इसका प्राइस सात रुपये पाँच रुपये के अराउंड था, और उसके बाद हम लोगों को बहुत अच्छी रैली इसमें मिली थी। आर ओ ई की बात करें तो बहुत बेहतरीन है, आर ओ सी ई भी बहुत अच्छा दिख रहा है। ऑल टाइम हाई जो शेयर का प्राइस गया था वो 20.4 तक गया था, मतलब बीस रुपये चालीस पैसे तक। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो 54.5 की है, जो कि एक अच्छा नंबर दिख जाता है। रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो 15 आ जाता है। Company की फेस वैल्यू 1 है। और जो क्वार्टरली वाइज अभी जो जस्ट नतीजे आए हैं वो सितंबर से दिसंबर के जो हैं वो 21.8% बेटर हैं, तो ये भी एक अच्छी चीज़ हम लोगों को दिखाई देती है। बाकी प्रो कॉन्स पे बात करें तो यहाँ पे काफ़ी चीज़ें Company की बहुत बेहतर हुई है, जो कि एक अच्छी चीज़ जताता है। अभी इसके हम रिजल्ट्स पे बात करें दोस्तों तो आपको दिखेगा अभी हम लोग लेटेस्ट क्वार्टर, पिछला क्वार्टर और लास्ट ईयर का डाटा डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों थ्री करोड़ का लास्ट ईयर हुआ था, यहाँ पे 19 करोड़ का इस ईयर प्रॉफिट हुआ है। तो बहुत बड़ा सिक्स टाइम से भी ज़्यादा का प्रॉफिट हुआ है इस साल लास्ट ईयर से ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। और लास्ट क्वार्टर से भी तीन करोड़ बेटर नंबर इस बार के हैं। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी जाएं तो यहाँ पे आपको टेन टाइम बेटर दिख जाएगा लास्ट ईयर से इस बार के रिजल्ट्स हैं, जो कि बहुत बड़ी Company में जंप है। आप पुराने डाटास देखेंगे और पिछले तीन क्वार्टर देखिए इसके Q1, Q2, मतलब ये जो एफआई इस Company के लिए बीत रहा है ये बहुत ही बेहतरीन है। ये देखिए लगातार तीनों क्वार्टर जो एफ आई ट्वेंटी टू के हैं वो बहुत ही बेहतर यहाँ पे परफॉर्म किए हैं। ये देखिए तीनों ही क्वार्टर जो हैं आपको दिखेगा कि 11 करोड़, 17 करोड़, 20 करोड़, बहुत बड़ी बात है। और पुराने आप डाटा देखेंगे तो नेगेटिव में या तो 1-2 करोड़ का प्रॉफिट होता था। तो इस तरीके के रिजल्ट्स रहे थे। अभी इसका नेट प्रॉफिट में बात करें तो 2 करोड़ का हो जाता है, 25% टैक्स के बाद 15 करोड़ इस बार क्यू थ्री में प्रॉफिट हुआ है, जो कि स्टील बहुत बेहतरीन है। और लास्ट क्वार्टर में 12 करोड़ का हुआ था। तो बहुत अच्छे नंबर हैं इस बार के दोस्तों। और ये कुछ बाकी कुछ बहुत चीज़ें बता देता है कि कैसी इसमें ग्रोथ रहने वाली है। यहाँ पे मार्च 2014 से करंट टाइमलाइन तक का डाटा है। और आप पुराने डाटास देखेंगे दोस्तों तो 2015 में 5 करोड़ का, फिर 1 करोड़, फिर 5 करोड़, फिर 10 करोड़, 10 करोड़, फिर 0, फिर 3 करोड़, और अभी जो 12 महीने का चल रहा है वहाँ पे 33 करोड़ का Company को प्रॉफिट हो रहा है, जो कि बहुत बड़ी बात है। आप पुराने नंबर देखेंगे तो ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ है Company के लिए। तो ये चीज़ें और भी जताता है कि आने वाले टाइम में ये और भी ज़्यादा ग्रोथ करेगा। पिछले 12 महीने की परफॉर्मेंस की बात करें या 2 साल की बात कर लें तो बहुत अच्छा Company ने यहाँ पे हम लोगों को परफॉर्म करके दिखाया है, बहुत ज़्यादा अच्छा रिटर्न भी यहाँ से मिला है। तो मार्केट कैपिटल जो कम है उसकी वजह से थोड़ा ये रिस्क फैक्टर में आ जाता है। बाकी इसकी ओवरऑल जो जैसे फाइनेंशियली बात करें तो बहुत बेहतरीन है Company की, इसीलिए मैं इसका डाटा आप लोगों के सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब हम इसके चार्ट पे बात कर लेते हैं। तो मैंने आपको काफ़ी टाइम पहले इसमें एटीन रुपीज़ सेवेंटी पैसे का टारगेट दिया था, वो टारगेट हिट हो चुका था। और उसके बाद अभी ये शेयर यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट जोन बना के trade कर रहा है। अब ये जो टारगेट है दोस्तों, ये अट्ठारह रुपये सत्तर सत्तर पैसे वाला, ये छः महीने से पहले के टारगेट हैं, ठीक है। तो वो चीज़ आ जाती है, ये अभी के टारगेट नहीं है। मैं यहाँ पे ये क्लियर कर दूं क्योंकि हम लोगों ने लास्ट टाइम जब इस Company को डिस्कस किया था तो सिक्स मंथ पहले, और उससे पहले जब डिस्कस किया था तो वन ईयर पहले। वो वीडियो तो आपको मेरे यूट्यूब पे मिल जाएगी, अगर आप इस Company का नाम और साथ में मेरे चैनल का नाम लिखेंगे तो इजीली मिल जाएंगी आपको। बट हाँ, ये चीज़ें थी। अब इस पर हम बात करते हैं इसके बाई करने की पोजीशन पे और बाकी चीज़ों की। तो अभी देखिए दोस्तों, इसमें जो बाई करने की पोजीशन हम लोगों को नज़र आती है वो हम लोगों को आ जाती है। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं और रखना चाहते हैं तो आप अभी रिजल्ट्स आ गए हैं तो मैं कहूँगा कि आप डिप में जाइए इसको, और जितना ज़्यादा अच्छा डिप में मिले उतना बेटर है। तो फ़िलहाल जो अभी इसमें दिख रहा है डिप के लिए बाई करने का, अगर ये इस जगह पे सपोर्ट बना लेता है तब तो ऊपर पे ही बन जाएगा, जहाँ पे अभी देखिए सत्रह सोलह रुपये पैंसठ पैसे पे सपोर्ट बना लेता है तब तो ऊपर पे भी बाई कर सकते हैं आप। पर फिलहाल जो अभी बाई की पोजीशन नज़र आ रही है वो थोड़ी बिलो इसमें नज़र आती है। <clears throat> पर मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग उसी बाई रेंज में ही जाएं बाई करने के लिए। तो फिलहाल वो जो रेंज है वो इस लेवल के अराउंड की आ जाती है। फिलहाल इसमें अगर हम सपोर्ट की बात करें शेयर की, तो वीक सपोर्ट जो हम लोगों को वो इसी लेवल के अराउंड भी मिल जाता है, और वीक सपोर्ट ये हो गया। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें दोस्तों तो हम लोगों को इस लेवल के अराउंड देखने को मिलता है, जो कि बारह रुपये दस पैसे के अराउंड है। और आप इसको अभी क्योंकि रिजल्ट्स अच्छे हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अगर इसको बाई करके चलते हैं तो बहुत बेटर रहेगा। बाकी इसमें अभी हम लोगों की जो कंडीशन है वो नाइनटीन रुपीज़ फाइव पैसे की है कि इसको एक बार ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोजिंग दे, उसके बाद हम लोगों को जो टारगेट मिलने वाले हैं वो पहला टारगेट हो जाएगा ट्वेंटी रुपीज़ का। उसके बाद अगर हम लोग कोई इसमें बड़ा टारगेट भी लेके चलें तो क्योंकि जिस हिसाब से कंडीशन है तो वो हम लोगों को अभी फ़िलहाल के लिए थर्टी थ्री रुपीज़ का दिखाई देता है। तो मैंने आपको दो सपोर्ट बता दिया, दो अपर टारगेट बता दिए जो रेजिस्टेंस लेवल के अराउंड है, मतलब वहाँ पे जाने के बाद प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस बनेंगे। मैंने आपको बाई कॉल बता दिया कहाँ पे है, और बाकी मैंने आपको दो सपोर्ट बता दिया है। तो बाई कॉल के साथ ही जो आपको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे स्टॉप लॉस लगाना है तो उस पर लगा सकते हैं, या वीक सप, इस सपोर्ट के पास स्टॉप लॉस लगाना है तो वहाँ पे लगा सकते हैं। तो यही अपडेट था इस Company को लेके। Thanks for watching this video. मिलते हैं आपको नेक्स्ट शेयर के साथ नेक्स्ट वीडियो में।